नमस्कार मैं हो सोक वर्मा आप देख रहे हैं टीवी 20 नूज आप सुरू करते हैं टीवी 20 नूज पर खबरों का सिलसिला आजमगर जिले के मुबारकपूर छेतर से सराफा कारोबार से जुड़े लोगों का लागभग 32 लाग का 614 ग्राम सोना लेकर बंगाल का कारिगर फरार हो गया है सराफा कारोबारी केसरी नंद वर्मा ने बताया कि बंगाल का कारिगर जो आजम कर जीले कि मुबारक पुर्चेतर के समाधी रूड पर इस्तित एक मकान में किराये पर रहता था उससे सभी दुकानदार सोना दे कर जिवर बनवाते थे इस दुरान लागडाउन के चलते कारिगर से काफी दिनों से मिलना नहीं हो सका जब कुछ लागडाउन में धीली मिली तो वे 18 मैं को जब उसके पहुंचे तो पता चला वो फरार हो गया है छे लोगों का लगवक 614 ग्राम सोना लेकर कारिगर फरार हुआ है जानकारी होने पर जब सभी सराफा कारोबारी मुबारक पुर थाने कीज दर्ज कराने पहुंचे तो हाँ यफायार दर्ज नहीं किया गया ऐसा आरोफ लगया जा रहे मुबारक पुर पुलिस पर इसलिए पीडित दुकांदार S.P. से नियाए के गुहर लगाते हुए मुकामी थाने में कीज दर्ज करने की मांग खुले कर आरोफ के खिलाफ कारवाई की मांग किया है क्या कुछ कहा पीडित केसरी नंद बर्मा ने आपको सुनवाते हैं को सच के अधा गयी मतली कीज आपको सुनवाहां कीज दर्ज कारवाते हैं मुछ उपक यह तो किरह था डो हो गया कराक। इसमय लॉटी नहीं पाकर फूल सभालन के पाइए फूल्स पर करते हुएं युटी मेंनों कलो पूँनल्ट हरा जुस्टा दा सभकी। अच्छा पुस्पश्रा नहीं चाल लेकर उसे काम करते थे तो अधार कारूर साभ हम लोग ढूख तो दिया में मैं दिया भी हूब केंसों को दिया है तो है नई किस्टिति आड़ेंगे तो ही हम आपका धेर लीखतें उन्च हमने बहत झूआ कि सबी लोगों का लेकर आई दीज यहां तो हम आगे करवाई देखते हैं कहां करने वाला हिंपू को बंगाल वुक्त income